इसलिए इसलिए गए हैं शिवपाली आदव के द्वारे मेरे साथ एक है मिश्रा जी अब आपने सब को सुन लिया है आपने संसकार सुन लिया प्यार सुन लिया मनुहार सुन लिया सब सुन लिया आपने ये भी सुन लिया कि सुभासफा का प्रत्याशी जितने वाला है तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि क्या वाकई ये मजबूरी का मिलन है क्या और क्या वाकई अखलेश यादव के भी मुश्किल था चनौती पून था देखे मैम चुकि यह जो पूरी डिबेट है समाजवादी पार्टी के कंडिडेट और उसके इर्दिगर्द घूम रही है तो हमारे जो समाजवादी प्रवक्ता थे हमारे मित्र बैठे थे उन्होंने बड़ा करणप्री और मनमुहक व्याख क्या दिकी चचा और भतीजे का रिश्टा ये है तो चचा और भतीजे का रिस्ता तो अलावद दिन खिल जी और जलाल उद्दीन खिल जी का वी था जो कि कड़े सवाल यह यह पयोर राजनीत की बाता है जो अख्लेश यादा अभी पीछे दो तीन सालों में जो हुआ ना डिमपल यादो किसी को भी चचा की याद नहीं आई याद नहीं आई अब उनको इस जगह पे जाकर के मुझे लगता है वो ऐसे फसे हुए है कि चाहे लेस मात रही क्यों न सही लेकिन शिवपाल यादो जी के बिना नईया पार नहीं होने वाली है अब यहाँ पर definitely मैं बोलता हूँ मतलब कोई first hand information तो नहीं है लेकिन यहाँ पर अखलेश यादो और डिंपल यादो ने ही approach किया होगा शिवपाल यादो जी को और यह तब किया होगा कि अभी चार दिन पहले यह ख़बर आई थी कि अखलेश यादो ने तो शिवपाल यादो से बात भी नहीं की किसी meeting meeting में गए थे अब ऐसा क्या हो गया इन चार दिनों में कहीं कहीं ground level पे उनको यह ख़बर चली होगी कि भाई situation जो है यहाँ पर बड़ी tough है एक seat हारने या जीतने से विदान सभा में ना सरकार किसी की नई बनेगी न गिरेगी लेकिन यह प्रतिस्था की बात है यहाँ पे और यह बड़ा long lasting impact देगा अगर dimple यादो यहाँ पे हार जाती है तो मरता क्या न करता और एक चीज़ और है कि शुपाल यादो भी अगर वापस गए है तो मुझे लगता है ऐसा कोई मोह नहीं है उनका भी अपना गणा ने उनका भी यह लगा होगा थे कि अभी तक जब से वो अलग हुए या किये गए अपने आपको वो as a politician वो इस्टेबिस नहीं कर पाए जो इस्टेबिल्टी उन्होंने पहले enjoy की थी कातार कई सालों तक कैबिनेट मिनिस्टर यह वो दस-दस पोर्टफोलियों लेके बैटे रहते थे वह अभी तक एक दो सीट भी शैद मिल जाए उनकी सीट मिल जाती है उसके बाद कितनी मिली मुझे पता नहीं तो उनको भी यह लग रहा था कि हाँ भाई अगर और मुझे जादा संभावना के इस बात कि मुझे इस बात की संभावना नहीं दिखती है कि एक गुडवल बनी रहेगी मुझे लगता कि महन पूरी का जिनाओ ख़तम गुडवल ख़तम अगर नहीं देखे अगर अगर सब कुस थीक ठाक रहा और डिमपल यादो जीत भी गई ना तो म वो विलय हो जाए यह संभावना मुझे दिखती है क्योंकि मुझे यह लगता है कि शुपाल यादो अभी भगवान करें उनकी उम्र बहुत हो लेकिन वो जब तक रहेंगे वो सपा के पैर में ऐसे चुबे हुए कांटे की तरह रहेंगे अखलेश यादों के कि वो एक एक चुब होया है वही कांटा जो है निकालने के लिए वहाँ जा रहा है कि आईए चाचा हम आपके पैर का कांटा निकालते हैं तो यह मैं बोलना हूं कि लांग टर्न में दोनों विन-विन की कुछ प्लानिंग करने इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो हमारे बीजे को कि उनका इंडिविज्वल कोई कंडिडेट वहां पर ऐसा नहीं है जो यादो फैमिली को चुनोती दे सके नहीं मान ले तो फिर सियासत किस चीज की सियासत पर दुरू कैसे रह जाए सियासत ठीक है आप मत मानिये चुनाओ जीतना देखिया हलां कि अब बीजेपी शिवपाल यादव और अखिलेश यादव मिल सकते हैं तो अब आज़स गूड़े की अब जाने लेकिन डूकर अजीज चाहती हूं आप से क्या वाकई शिवपाल यादव अखिलेश के पाऊं में फंसे हुए एक कांटे हैं जिने निकाला जा सकरा है और साल रहे हैं कदम अधर कदम उस दर्द का हिसास भी हो रहा है क्या चल किया रहा है सरी चोटा सर्व इस इस में सुर रहा था इस पर कमेंट इस इतना ही है कि जैसा जिसको दिखे ये दुनिया वह साथ झाल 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 झाल